आप सभी को इस कार्यक्रम में हम स्वागत करते हैं और अभिनंदन करते हैं। सर्वप्रथम यीशु मसीह में आप सभी को नमस्कार। सत्यपथ मिनिस्ट्री हमारे विचार में कई वर्षों से थी कि कैसे हम बड़े जनसमूह को परमेश्वर के ज्ञान एवं उसकी इच्छा एवं उसके प्रेम का संदेश जो उसने मनुष्य जाति के लिए जो उसने प्रदान किए हैं जन जन तक पहुंचाना है। टीवी चैनल एक ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा हम अपनी इस योजना को सफल रूप दे सकते हैं। सत्यपथ मिनिस्ट्री श्री जेम्स कुरियन एवं उनके दोनों पुत्र जयंत कुरियन एवं जॉन कुरियन, पुत्री ग्रेस तुहिन दास एवं पुत्रवधू कृपा जयंत एवं प्रियंका जॉन कुरियन इसमें सहभागी होंगे। यह कार्यक्रम हर शनिवार को शाम पाँच बजे से साढ़े पाँच बजे तक प्रस्तुत किया जाएगा। आप सभी से निवेदन है कि इस कार्यक्रम को देखें और आत्मिक लाभ उठाएं। जय मसीह की।
आइए हम इस पुराने गीत को गाते हैं जिसका शीर्षक है आभारी हूँ सिर मैं झुकाऊं।
आभारी हूँ सिर मैं झुकाऊं, जीवन अर्पण मैं करता हूँ। अमूल्य भेंट इससे अधिक क्या संपूर्ण जीवन मैं सौंपता हूँ। दूर जब जाता हूँ प्रभु के प्रेम से घायल होता प्रभु का मन। अब ना जाऊंगा छोड़ तुझको दूर, मैं सदा तेरे पास रहूंगा। मैं आभारी हूँ सिर मैं झुकाऊं, जीवन अर्पण मैं करता हूँ। अमूल्य भेंट इससे अधिक क्या संपूर्ण जीवन मैं सौंपता हूँ। मन मेरा खींचता जग के विभाव से अभिलाषा जो बांधा मेरा, मसीह के अद्भुत प्रेम के लिए ही सब बाधा को छोड़ता हूँ मैं। आभारी हूँ, सिर मैं झुकाऊं, जीवन अर्पण मैं करता हूँ। अमूल्य भेंट इससे अधिक क्या संपूर्ण जीवन मैं सौंपता हूँ। प्रेम है अगाध प्रभु जो तेरा सामर्थ्य हूँ, वर्णन के मैं सदा तक मैं सेवा करूँगा, ऋणी अब हूँ तेरा जो मैं। आभारी हूँ, सिर मैं झुकाऊं, जीवन अर्पण मैं करता हूँ। अमूल्य भेंट इससे अधिक क्या संपूर्ण जीवन मैं सौंपता हूँ। संपूर्ण जीवन मैं सौंपता हूँ।
आज के इस एपिसोड में मैं हमारे प्रभु यीशु मसीह के इस संसार में रहते हुए अपने संभाषणों में उन्होंने जो वक्तव्य दिया, जो स्टेटमेंट दिया, जो आधिकारिक वचन उन्होंने बोले हैं, उसके बारे में मैं आप सबों को बताना चाहता हूँ। संसार में बड़ी-बड़ी हस्तियाँ आई, बड़े-बड़े लोग आए, बड़े-बड़े आविष्कारक आए, बड़े-बड़े विद्वान आए, बड़े-बड़े ज्ञानी आए, सबके सब इस संसार में रहे। उन्होंने अपने दर्शन या उनकी जो फिलॉसफी थी, उस फिलॉसफी को दुनिया में फैलाया। उन्होंने एक विशेष प्रकार के जनसमूह को प्रभावित कर दिया। परंतु हमारे प्रभु यीशु मसीह ने इस जगत में आने के बाद इतने आधिकारिक रूप से ये वचन बोले हैं। ये वचन the great I am, मैं हूँ, पूरी संपूर्णता से, पूरे अधिकार के साथ प्रभु यीशु मसीह ने ये मैं हूँ वक्तव्य दिया है। ये हमको यूहन्ना रचित सुसमाचार में देखने को मिलता है। सात प्रकार के मैं हूँ स्टेटमेंट या मैं हूँ वक्तव्य उन्होंने दिया है। इन वक्तव्यों को हम देखते हैं तो हमको ये पता चलता है कि हमारे जीवन की हर क्षेत्र में, हर जीवन को प्रभावित करने वाले क्षेत्र में, सारी प्रक्रियाओं में हमारे साथ यीशु है, क्योंकि वो ही है सब कुछ। वो ये कह रहा है कि मैं हूं, मैं हूं, मैं हूं, और कोई इस संसार में नहीं आया और किसी ने इस अधिकार के साथ ऐसा कोई वक्तव्य दिया हो। सर्वप्रथम हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह ने यूहन्ना रचित सुसमाचार उसके छठवें अध्याय में मैं हूं स्टेटमेंट को कहा है। छः छठवां अध्याय, दसवां अध्याय, ग्यारहवां अध्याय, चौदहवें और पंद्रहवें अध्यायों में हमको ये देखने को मैं हूं स्टेटमेंट, मैं हूं ये वक्तव्य देखने को मिलता है। तो पहला मैं हूं प्रभु यीशु मसीह का हमको यूहन्ना रचित सुसमाचार उसके छठवें अध्याय के पैंतीसवें वचन में देखने को मिलता है। छठवां अध्याय उसके पैंतीसवें वचन में हमने कहा, यीशु ने उनसे कहा, जीवन की रोटी मैं हूं, जीवन की रोटी मैं हूं। जिसको भी जीवन चाहिए, जिसको भी अनंत जीवन चाहिए, जिनको जीवन में स्थायित्व चाहिए, हमेशा जीवित रहे, उसको जीवन देने वाला रोटी जो हमको खाना है वो मैं हूं। प्रभु यीशु को ग्रहण करना है। वो ये वक्तव्य दे रहा है कि जीवन की रोटी मैं हूं। यदि आप प्रभु यीशु मसीह को अपनी रोटी मानकर उस रोटी पर खाएंगे तब हमको जीवन मिलेगा। जो भी उस पर विश्वास करेगा, जो भी उसकी तरफ देखेगा, जो भी उसको ग्रहण करेगा, उसको जीवन हमेशा का मिलेगा। जीवन की रोटी मैं हूं।
कितने लोग आए, कितने लोग इस संसार में रहे, कितने लोगों ने बड़े-बड़े भाषण दिए, बड़ी-बड़ी संस्थाएं बनाई, बड़े-बड़े आविष्कार किए, मगर हम देखते हैं कि वो सब मर मिटे, कोई जिंदा नहीं है, सारे सारों को इस संसार से विदा होने पर। हमारे प्रभु यीशु मसीह कहते हैं कि मैं जीवन की रोटी हूं, जो मेरे पास आता है, जो प्रभु यीशु मसीह के पास आता है, वह कभी भूखा ना होगा, और जो मुझ पर विश्वास करता है वह कभी प्यासा ना होगा। भूख और प्यास जीवन में हमको कभी देखने को नहीं मिलेगी। हम यदि उसके पास आएंगे, प्रभु यीशु मसीह हम सबों को बुलाता है, पूरे संसार के नागरिकों को बुला रहा है, कहता है मैं जीवन की रोटी हूं, जो भी मेरे पास आएगा वो न कभी भूखा होगा और न कभी प्यासा होगा। शारीरिक भूख नहीं, आत्मिक भूख भी नहीं रहेगी, आत्मिक प्यास भी नहीं रहेगी, उसको संपूर्णता मिलेगी, उसको जीवन की सारी व्यवस्थाओं में प्रभु यीशु मसीह का साथ रहेगा। उसके अलावा उसको अनंत जीवन का, स्वर्गीय सुखों का उसको प्राप्ति होगी। फिर हम देखते हैं इस I am statement को यूहन्ना रचित इसी अध्याय के बारहवें पद में हम एक और चीज देखते हैं, एक और मैं हूं स्टेटमेंट प्रभु यीशु मसीह का देखते हैं। बारहवें पद को यदि हम यूहन्ना रचित सुसमाचार छठवां अध्याय और उसके बारहवें पद में हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह ने ये कहा कि मैं जगत की ज्योति हूं और जगत की ज्योति का हमको यदि प्रकाश चाहिए, जीवन में प्रकाश चाहिए, जीवन में कैसे आगे बढ़ना है, पूरे संसार के लिए वो कहता है कि जगत की ज्योति मैं हूं। हमको अंधकार से, अपने जीवन से अंधकार हटाना है तो प्रभु यीशु मसीह कहता है कि जगत की ज्योति, संसार की ज्योति मैं ही हूं। यदि कोई मेरे बिना जाए तो उसको अंधकार ही अंधकार मिलेगा। कुछ समय को उसको लगेगा कि उस, उस वो ज्योति में चल रहा है, वो ज्ञान में चल रहा है, वो प्रकाश की ओर बढ़ रहा है, मगर अंत क्या है? अंधकार ही अंधकार है। प्रभु यीशु मसीह कहता है जो भी उसके पास आता है उसके पास हमेशा ज्योति रहेगी, वो प्रकाशमान रहेगा, सारी रहस्यमय चीजों को वो जानेगा, क्योंकि जगत की ज्योति मैं ही हूं, प्रभु यीशु मसीह ने कहा है। और फिर हम आगे देखते हैं प्रभु यीशु मसीह ने और क्या मैं हूं बोलते हैं। दसवें अध्याय के सातवें पद में प्रभु यीशु ने एक और वक्तव्य दिया। ऐसा वक्तव्य कोई ने नहीं दिया। वो कहता है, मैं तुमसे सच सच कहता हूं, भेड़ों का द्वार मैं हूं। द्वार मैं हूं बोलता है। हम सब उसकी भेड़ें हैं। उसमें उस भेड़शाला में प्रवेश करने का द्वार हमारा प्रभु यीशु मसीह है। द्वार मैं हूं, वो ही एक दरवाजा है प्रभु को प्राप्त करने का, प्रभु की ओर अपने कदम को बढ़ाने का, प्रभु की ओर उस भेड़शाला में जाने का द्वार वही है। उस द्वार के अलावा और कोई द्वार नहीं है। द्वार मैं हूं। आगे हम क्या पढ़ते हैं? मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि भेड़ों का द्वार मैं हूं। जितने मुझसे पहले आए वे सब चोर और डाकू हैं। इस संसार में जितने भी लोग आए हैं जिन्होंने कहा कि मैं हूं द्वार, मैं आपको स्वर्ग ले जाऊंगा, मैं आपको अनंत जीवन दूंगा, मैं आपको शांति दूंगा, मैं आपको संपन्न करूंगा, आपकी प्रगति होगी, आप बड़े होंगे, अनंत जीवन के वारिस होंगे, पापों से आपको छुटकारा मिलेगा। प्रभु यीशु मसीह का वक्तव्य ये कहता है, जितने मुझसे पहले आए वे सब चोर और डाकू हैं, परंतु भेड़ों ने उनकी ना सुनी। द्वार में हूं, यदि कोई मेरे द्वारा भीतर प्रवेश करे तो उद्धार पाएगा। पापों से हमको मुक्ति मिलेगी, हमारा उद्धार हो जाएगा और भीतर बाहर आया जाया करेगा और चारा पाएगा। जीवन के लिए जो भी चारा है, प्रभु यीशु मसीह के उस द्वार को हमको पहचानना है।
प्रभु यीशु मसीह यहाँ बता रहे हैं कि इसके पहले जो भी आए वो सब चोर और डाकू थे, जिनको, जिनके जो, जो द्वार नहीं थे वो भेड़ों की कोई रखवाली नहीं कर सके। भेड़ सब तितर बितर हो गई, अनंत विनाश में चले गए। प्रभु यीशु मसीह अपने वक्तव्य में कहते हैं, द्वार मैं हूं। हमको प्रभु यीशु मसीह के इस वक्तव्य पर विश्वास करना है। वो ये सब बताना चाहता है कि और कोई द्वार नहीं है, हम उस द्वार से सीधे प्रवेश करेंगे। प्रभु यीशु मसीह ही द्वार है, प्रभु यीशु मसीह ही सच्चा द्वार है। हमको उस पर विश्वास करना है। परंतु वो आगे भी कहता है, यदि कोई मेरे द्वारा भीतर प्रवेश करेगा तो उद्धार पाएगा। चोर किसी और काम के लिए नहीं, परंतु केवल चोरी करने, घात करने और नष्ट करने को आता हूं। मैं इसलिए आया हूं कि वे जीवन पाएं और बहुतायत से पाएं। कितना बड़ा वक्तव्य है हमारे प्रभु यीशु मसीह का। बहुतायत से हमको जीवन देने वाला केवल एक ही है, वो है हमारा प्रभु यीशु मसीह। आगे के दसवें अध्याय में हम देखते हैं कि ग्यारह और ग्यारह से लेके आगे के कुछ पदों को हम देखते हैं। वो कहता है, अच्छा चरवाहा मैं हूं, सर्वोत्तम चरवाहा है, अच्छा चरवाहा है। वो भेड़ों के लिए सबसे उत्तम है, सर्वोत्तम है, अच्छा है। अच्छा चरवाहा मैं हूं। ग्यारहवां पद दसवें अध्याय का, अच्छा चरवाहा भेड़ों के लिए अपना प्राण देता है। हमारे प्रभु यीशु मसीह ने इस संसार में आके अपने भेड़ों के लिए अपने प्राण को कुर्बान किया। हमको अनंत जीवन का, मोक्ष प्राप्ति का, उद्धार पाने का एक अवसर प्रदान किया। अच्छा चरवाहा रहा वो, उसने अपने भेड़ों के लिए अपने प्राण भी दे दिए। और मजदूर जो न चरवाहा है और न भेड़ों का मालिक है, भेड़िए को आते देख भेड़ों को छोड़कर चला जाता है। बाकी सब मजदूर थे, चरवाहे नहीं थे, भेड़ों को पालने के लिए वो मजदूरी करते थे। जब भेड़िया आता है, जब कोई जंगली जानवर आता है, वो भेड़ों को छोड़ के चले जाते हैं, अपने प्राण की फिक्र करने लगते हैं और भाग जाते हैं। अब भेड़िया उनको पकड़ लेता है और तितर बितर कर देता है। वो इधर उधर भेड़ चली जाती हैं, कुछ तो खत्म हो जाती हैं। वह इसलिए भाग जाता है कि वह मजदूर है, उसको भेड़ों की चिंता नहीं। अच्छा चरवाहा मैं हूं, मैं अपनी भेड़ों को जानता है हूं। प्रभु अपने सारे भेड़ों को, सारे सारे मनुष्य जाति को जानता है। वो नाम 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 लेकर सबको जानता है, सबको पहचानता है। और मेरी भेड़ें मुझे जानती हैं। जो उस पर विश्वास करते हैं, उस पर प्रभु यीशु पर विश्वास करते हैं, वो मेरी भेड़ें हैं, वो उसको भी पहचानती हैं, प्रभु यीशु को भी पहचानती हैं, चरवाहा भी पहचानता है और भेड़ें भी उनको पहचानती हैं। अब हम यूहन्ना के ग्यारहवें अध्याय में जब आते हैं तो वहाँ पर प्रभु यीशु मसीह ने एक और स्टेटमेंट या एक और वक्तव्य दिया है। ये वक्तव्य क्या है? वो ये वक्तव्य है पुनरुत्थान, यानी मरने के बाद फिर से हमको जीवित करने वाला पुनरुत्थान, फिर से हमारा उत्थान करने वाला, उस मरण से हमको जिंदगी देने वाला पुनरुत्थान और उसके बाद का जीवन देने वाला मैं हूँ। लिखा है पुनरुत्थान और जीवन मैं हूँ। ग्यारहवें अध्याय के पच्चीसवें पद में हम पाते हैं ये। यीशु ने उनसे कहा, यीशु ने उससे कहा, पुनरुत्थान और जीवन मैं ही हूं। जो कोई मुझ पर विश्वास करता है वह यदि मर भी जाए तो भी जिएगा। कितना बड़ा एक वक्तव्य है। जो कोई उस पर विश्वास करता है, ये विश्वास करने की चीज है कि हमारा प्रभु यीशु मसीह के पास पुनरुत्थान की ताकत है, जीवन देने की ताकत है। उस पर केवल विश्वास करना है। बाइबल हमेशा एक चीज पर बहुत ध्यान करने को बोलती है। हमको केवल विश्वास करना है। हमको कोई त्याग, तप, तपस्या या कोई तीर्थ यात्रा कुछ भी नहीं करना है। हमको प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करना है।
उसके बलिदान पर विश्वास करना है, उसके वक्तव्यों पर विश्वास करना है। जो कोई मुझ पर विश्वास करेगा, करता है, वह अनंत काल तक ना मरेगा। कितना बड़ा स्टेटमेंट है। जो कोई उस पर विश्वास करेगा वो अनंत काल तक नहीं मरेगा, उसके जीवन का अंत नहीं होगा। हम इस संसार में आते हैं, कुछ वर्षों के लिए रहते हैं, फिर मर जाते हैं। उसके बाद उस मरण मरणहार शरीर को पुनर्जीवित करता है प्रभु यीशु मसीह और अनंत काल का जीवन देता है। उसका अंत कभी नहीं होगा, वो कभी नहीं मरेगा। परमेश्वर का कितना बड़ा एक महान कार्य हम सबों के लिए किया गया है, जो कहता है कि पुनरुत्थान और जीवन मैं ही हूँ। हमको, हमारी यदि शारीरिक मौत इस संसार में होती है तो भी हमको ये विश्वास रहता है, जो प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करता है उसको ये दृढ़ आशा रहती है, उसको इस प्रतिज्ञा याद आती है कि प्रभु यीशु मसीह ने कहा जो कोई उस पर विश्वास करता है वो अनंत काल तक नहीं मरेगा। इन, इन सारे वक्तव्यों में प्रभु यीशु मसीह ने जो भी बोला है, मैं हूं, उसके अलावा कोई और नहीं है, उसके अलावा और कोई रास्ता नहीं है, उसके अलावा कोई मार्ग नहीं है, उसके अलावा किसी के पास जीवन नहीं है, उसके अलावा किसी के पास पुनरुत्थान करने की शक्ति नहीं है, सामर्थ्य नहीं है। फिर हम एक और स्टेटमेंट देखते हैं, यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका चौदहवें अध्याय में हम फिर एक मैं हूं स्टेटमेंट देखना देखते हैं। चौदहवें अध्याय के छठवें पद में हमको तो ये देखने को मिलता है, यीशु ने उनसे कहा, मार्ग, सत्य और जीवन मैं ही हूं, बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं पहुंच सकता। यहाँ पर एक प्रभु यीशु मसीह का स्टेटमेंट हमको देखने को मिलता है, एक बड़ा मैं हूं स्टेटमेंट देखने को मिलता है, I am statement देखने को मिलता है। मार्ग बोलता है, मार्ग, और कोई मार्ग नहीं है। कई मार्गों में एक मार्ग मेरा है ये नहीं बतलाया गया है। मार्ग जो एक्चुअल मार्ग है, जो सही दिशा को ले जाएगा, जो अनंत की ओर ले जाएगा, ये नश्वर शरीर को पुनर्जीवित करेगा, दैदीप्यमान बनाएगा, मरणहार जीवन को, मरणहार देह को पुनरुत्थान से पूर्ण जीवन बनाएगा, हमको स्वर्ग राज्य में ले जाएगा। मरणहार देह छूट जाएगी, अनंत काल की देह हमको मिल जाएगी। उसका मार्ग कौन है, किसके पथ पर हमको जाना है, किस मार्ग को लेना है इस संसार में जब हम रहते हैं। प्रभु यीशु मसीह का बताया हुआ मार्ग हमको लेना है, उस पर विश्वास करना है कि मार्ग मैं ही हूँ, मेरे द्वारा। फिर वो कहता है सत्य भी मैं हूँ। बहुत सारे लोग आ जाते हैं, कहते हैं सच्चाई मेरे पास है, सत्यता मेरे पास है, मैं सत्य का प्रचार करता हूँ, मेरे पास सत्य ही सत्य है। प्रभु यीशु मसीह यहाँ कहते हैं किसी और के पास सत्य नहीं है। सत्य जो है प्रभु यीशु मसीह के पास है। उसके पास ना केवल मार्ग है, उसके पास उस मार्ग में कैसे आगे बढ़ना है उसकी सत्यता उसके पास है। सत्य है, वो जो बोल रहा है वो सत्य है। सत्य की और कोई परिभाषा नहीं। मार्ग और सत्य जी, सत्य ही हमेशा जीतता है, सत्य की हमेशा विजय होती है, सत्य ही हमको आगे ले जाता है, सत्य ही हमको बचाता है। प्रभु यीशु मसीह कहता है मार्ग और सत्य और जीवन मैं ही हूं, बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं पहुंच सकता है। जीवन चाहिए, मार्ग चाहिए, सच्चाई चाहिए, प्रभु यीशु मसीह के द्वारा हमको ये सब प्राप्त होता है। बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं पहुंच सकता। कितना साफ तरीके से हमारे इस धर्मशास्त्र में, ये पवित्र शास्त्र में लिखा है, मार्ग सत्य और जीवन में ही हूँ। हमको इस मार्ग को पकड़ना है, हमको इस सच्चाई को जानना है, हमको इस जीवन को प्राप्त करना है। प्रभु यीशु मसीह कहता है कि मार्ग सत्य और जीवन मैं ही हूँ, बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास यानी परमेश्वर पिता के पास नहीं पहुंच सकता है। और फिर एक और बात प्रभु यूहन्ना रचित सुसमाचार उसके पंद्रहवें अध्याय के एक पद में हमको देखने को मिलता है। यूहन्ना रचित सुसमाचार पंद्रहवां अध्याय उसका पहला पद क्या कहता है? सच्ची दाखलता मैं हूं।
जो उस दाखलता में विश्वास करता है, सच्ची दाखलता मैं हूँ और मेरा पिता किसान है। जो डाली मुझ में है, जो फलती है, फलदार होती है, सच्ची दाखलता वो ही। उस दाखलता में, उस डाली के रूप में हम उससे लगे रहेंगे तो हम फलदायी होंगे, हमारा जीवन फलप्रद होगा, हम बहुत सा फल लाएंगे, हम पर बहुत सा, हम में बहुत सारे गुण होंगे। सच्ची दाखलता मैं हूँ, मेरा पिता किसान है। ये, ये छह, ये सात प्रकार के बड़े बड़े वक्तव्य प्रभु यीशु मसीह ने दिए। संसार में कोई भी व्यक्ति नहीं आया जिसने इस प्रकार का I am या मैं हूं स्टेटमेंट दिया है। प्रभु यीशु मसीह हम सबों को ये भरोसा देना चाहते हैं कि मार्ग उसके अलावा और कोई मार्ग नहीं है। हम सब उस मार्ग को पहचाने, उस जीवन को पहचाने। आमीन।
आइए हम प्रार्थना करते हैं। हे परमेश्वर, आपने ये जीवन हमें दिया है पिता, उसके लिए धन्यवाद करते हैं। हमको जो वचन दिया गया है पिताजी, वो हम फलवंत कर सके, ऐसे हम आपसे प्रार्थना करते हैं। हम प्रभु यीशु मसीह के प्रेम को चख सके, आपके नाम को ऊंचा कर सके पिता, ऐसे हम आपसे विनती और प्रार्थना करते हैं। आपकी आशीष हम पाए, आपके विश्वास में हम बढ़ते जाए, ऐसे हम विनती और प्रार्थना करते हैं। यीशु मसीह के नाम से मानते हैं, आमीन।